Hello everyone, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ class 12 की जो इंग्लिश की बुक है उसके पोएट्री सेक्शन का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है Ode to Autumn. देखिए, पहले तो मैं इस टॉपिक के बारे में थोड़ा बताना चाहता हूँ। Ode to Autumn का मतलब, ऑटम तो एक मौसम है जो आपको पता है कि जैसे ही गर्मी ऋतु ख़त्म होती है और सर्द ऋतु का शुरुआत होती है, इसके बीच में ही सितंबर से नवंबर के बीच में ये मौसम का आगाज़ होता है और उसको एक तरीके से पतझड़ के मौसम के रूप में भी देखते हैं, right. So Ode to Autumn, अब ऑड का मतलब क्या है? देखिए, पहले के जो लेखक हुआ करते थे ना, और अक्सर अगर हम बात करें John Keats के बारे में भी, तो इनके हर एक पोएम में अधिकतर किसी भी चीज़ को ग्लोरीफाई करने के लिए आ, वो अगर कोई पोएम लिखते थे, ग्लोरीफाई मतलब उसके बारे में बढ़ा चढ़ा के लिखना, तो वो अक्सर ये लोग ऑड का यूज़ करते थे। तो Ode to Autumn का मतलब आप समझ गए होंगे कि इस पोएम में आपको मिलने वाला है कि ये जो ऑटम है, ऑटम सीज़न है, क्योंकि हर एक लेखक ने ना, अधिकतर लेखकों ने स्प्रिंग सीजन के बारे में, जो कि बहुत ही सुनहरा मौसम होता है, वसंत वसंत ऋतु जिसको आप समझते हैं, उसके बारे में अक्सर सुनने को मिलता है। लेकिन ये जो है ना, लेखक थोड़े अलग किस्म के थे और इन्होंने ऑटम के ऊपर लिखा है। तो Ode to Autumn का मतलब हो गया ऑटम मौसम को आप कैसे ग्लोरीफाई कर सकते हो, उसके बारे में कैसे बढ़ा चढ़ा के बातें बात कर सकते हो, ऑब्वियसली मतलब उसका पर्सनलाइजेशन करके, है ना, पर्सनिफिकेशन करके, यानी कि मानवीकरण करके इन्होंने समझाने की कोशिश की है। तो आप समझ गए हो कि इस पोएम के बारे में आखिर इसमें है क्या। अब हम इसके लेखक के बारे में जानते हैं जिनका नाम है John Keats. ये भी बहुत फेमस लेखक रह चुके हैं। इनका नाम जो है John Keats, और ये इनका जन्म हुआ था 1795 में और इनकी मृत्यु हो गई थी 1821 में। एक तरीके से देखा जाए इस एज ग्रुप से तो इनका पता चल रहा है कि ये बस 26 साल की उम्र में ही इनकी मृत्यु हो गई थी, है ना। और ये उसके बाद ज़्यादा फेमस हुए एक तरीके से, उनके मरने के बाद उनकी ज़्यादा कहानियाँ मतलब पोइट्स वगैरह चली। और इनके बारे में जानते हैं, लिखा है कि one of the greatest of English romantic poets. English romantic poets में इनका नाम मशहूर है, और जैसे कि विलियम शेक्सपियर वगैरह भी बहुत सारे रोमांटिक पोइट्स रह चुके हैं, तो इंग्लिश रोमांटिक पोइट्स में इनका भी नाम लिया जाता है जिनका नाम है John Keats. और इनका जन्म जो हुआ था मून फील्ड्स लंदन में हुआ था। लंदन के मून फील्ड्स में इनका जन्म हुआ था। He studied at Clark School at Enfield. इनके बारे में बताया जा रहा है इनफील्ड के क्लार्क स्कूल से इन्होंने पढ़ाई करी। Deeply interested in cricket and boxing, ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे क्रिकेट और बॉक्सिंग के फील्ड में। He grew into a voracious reader, especially of Greek mythology. तो देखा जाए तो वोरेसियस का मतलब थोड़ा भुक्खड़ जैसा होता है ना, पेटू काइंड ऑफ। लेकिन अगर इस केस में कहा जाए कि वोरेसियस रीडर थे, यानी कि क्या है कि वो बहुत ही ज़्यादा मतलब पढ़ने के शौकीन थे कह लो, मतलब उनका पेट ही नहीं भरता था पढ़ पढ़ के। तो he grew into a voracious reader specially of Greek mythology. तो वो एक वोरेसियस रीडर के रूप में उभर के तो आए, और स्पेशली किसमें, ग्रीक मिथोलॉजी, राइट।
मिथोलॉजी मीन्स पुरानी कथाएं, तो ग्रीक की पुरानी कथाओं में इनका ज़्यादा इंटरेस्ट था, उसको ज़्यादा पढ़ा करते थे। He even started a translation of Virgil's Aeneid. तो ये ट्रांसलेशन भी उन्होंने शुरू करी, कुछ कुछ लेखकों के जो पुस्तकें थी, किताबें थी, उनके जो वर्क थे, उनको इन्होंने ट्रांसलेशन करना शुरू किया। जैसे कि वर्जिल एक लेखक थे, उनकी जो बुक थी एनेड, या फिर यूँ कह लीजिए उनका जो आ, कहानी थी एनेड, उसको इन्होंने भी ट्रांसलेट किया। His ambition to become a poet was fired by his first acquaintance with Spenser's Faerie Queene. देखो, एम्बिशन यानी कि चाह या फिर पैशन कह लीजिए, उनकी जो इच्छा शक्ति थी, एम्बिशन था, उनका जो पैशन था कि एक पोएट बने, वो कब फायर हुआ, मतलब कब उसमें आग लगी एक तरीके से, इन the sense कि ये कब इनिशिएट हुआ, शुरुआत कब हुई, पोएट बनने की इच्छा अंदर कब जागी, जब उन्होंने आ, अपने एक और कहानी पढ़ी थी स्पेंसर लेखक की, नाम था फेरी क्वीन। जब ये पोएम उन्होंने पढ़ी या फिर ये के लिए यूँ बुक पढ़ी, तो उससे उन्होंने बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन लिया। वैसे एक्वेंटेंस का मतलब तो होता है परिचित होना, तो जब इनसे रूबरू हुए इस पोएम से, इस किताब से, तो उनको एक अंदर ललक जगी कि क्यों ना मैं भी पोएट बनूं। His first poem Lines in Imitation of Spenser, और इसी से रिलेटेड, स्पेंसर से रिलेटेड उन्होंने क्या किया, एक अपनी कविता लिखी और उनकी पहली कविता थी, ये क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए कि उनकी पहली कविता कौन सी थी, तो Lies in Imitation of Spenser's was published in 1814, और कब पब्लिश हुई थी, 1814 ईस्वी में। His first volume of poetry entitled Poems was published in 1817, और उनकी पोइट्री का जो पहला भाग था वो जब इंटाइटल हुआ है, उसका मतलब नाम रखा गया, जिसका नाम रखा गया पोएम, और ये कब पब्लिश हुआ, 1817 ईस्वी में। His poem Endymion was well appreciated by Wordsworth. उनका जो एक और पोएम था एंडाइमियन, उसको बहुत ज़्यादा प्रशंसा, अप्रिसिएशन मतलब प्रशंसा मिली वर्ड्सवर्थ, जो कि एक बहुत जाने माने कवि रह चुके हैं, तो उनके द्वारा इनके पोएम को बहुत ज़्यादा प्रशंसा मिला, तो ये भी एक बहुत बड़ी बात थी इनके लिए। It was published in 1818, और 1818 में ये एंडाइमियन की पब्लिशमेंट हुई। His odes on Indolence, on a Grecian Urn, to Psyche, to Nightingale, on Melancholy and Ode to Autumn made him a great romantic poet of English literature. मैंने आपको बताया था ना, ओड्स, ओड्स का मतलब वही होता है कि उसके ऊपर प्रकाश डालना, उसके बारे में थोड़ा बढ़ा चढ़ा के बातें करना। तो इन सारे टॉपिक्स पर उन्होंने ये चीज़ें लिखी, पोएम लिखा, और उसमें ही Ode to Autumn भी आता है, जिसकी वजह से इनको एक महान रोमांटिक पोएट के नाम में लिया जाता है। So did Lamia and Hyperion. He मतलब इसका कहने का मतलब है जैसा परचम लहराया था इन सारे पोएम्स ने, वैसे ही लामिया ऑन हाइपेरियन जो कि इन्होंने ही लिखा था वो, वो भी बहुत फेमस हुए। He died of tuberculosis in 1821 at the age of 26। मैंने बताया था इनकी मृत्यु बहुत कम एज में हो गई थी ड्यू टू ट्यूबरक्लोसिस। टीबी का नाम सुना होगा आपको, दामा जो होता है ना, तो वो वाली बीमारी इन्हें लग गई थी और 26 के एज में 1821 में इनकी मृत्यु हो जाती है। But within this short span of life he was able to achieve greatness. But इसी छो-, छोटे से, लाइफ स्पैन में, है ना, जीवन काल में उनको अच्छा खासा अचीवमेंट मिल गया था, वो बहुत महान व्यक्ति बन चुके थे। ठीक है, अब देखिए आगे क्या होता है। His poems and letters have depth beneath their beauty and reflect his awareness of the pains and sufferings of life. देखो एक बात बता दूं, अभी हम जो पोएम पढ़ने भी जा रहे हैं ना उसमें भी बहुत गहराई है, आपको समझने में थोड़ी कठिनाई होगी, लेकिन मैंने आपके लिए आसान कर दिया है, आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे भी यही बोला जा रहा है, इनकी जो पोएम्स थे ना, उनके जो लेटर्स लिखते थे ये, उसमें बहुत ज़्यादा गहराई होती थी, बहुत अंदर तक आदमी जाता था, है ना, ये बताते थे। और सारी ब्यूटी, उसकी खूबसूरती या फिर उसके बारे में जो भी इनके पास अवेयरनेस होती थी, उसके दर्द के बारे में या फिर लाइफ ऑफ सफरिंग, है ना, सफरिंग ऑफ लाइफ, लाइफ को कैसे जिया जा रहा है, उन सारी चीज़ों के बारे में जो भी इनकी, इनको इनके राय होते थे ना, वो बहुत गहराई से ये अपने पोएम में लिखा करते थे। To him a thing of beauty is joy forever and beauty is truth, truth beauty. In the poem Ode to Autumn, Keats described the beauty and characteristic spirit of autumn in a series of memorable pictures exhibiting the principle of beauty in nature. तो इस पोएम में Ode to Autumn में कीट्स ने डिस्क्राइब किया है ब्यूटी और कैरेक्टरिस्टिक स्पिरिट ऑफ ऑटम, यानी कि ऑटम जो सीजन है उसके खूबसूरती और उसके लक्षण जो हैं उसको एक मेमोरेबल पिक्चर के थ्रू एग्जिबिट किया, प्रदर्शित किया है, the principle of beauty in nature, है ना, मतलब प्रकृति से रिलेटेड जो ब्यूटीफुल दृश्य होता है उसके रिगार्डिंग, उससे रिलेटेड इन्होंने इसको डिपिक्ट किया है, है ना, उभारा है। चलिए आगे स्टार्ट करते हैं इस पोएम को। तो इस पैराग्राफ, इस पोएम को मैं बता दूं पहले कि तीन पैराग्राफ में बांटा गया है, तीन स्टेंजाज में है, और आपको ये समझना होगा कि हर एक स्टेंजा में वो किस चीज़ के ऊपर डिस्कस करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं। तो वो सारी चीज़ें आपको दिमाग में रखते ही हुए सब तभी समझना होगा। चलिए बात कर लेते हैं पहले स्टेंजा के बारे में। तो इस पहले स्टेंजा में लेखक ने, है ना, John Keats ने जो ये ऑटम सीजन है उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट किया है उसको पहले ध्यान में रखना होगा आपको। जैसे कि मैं बता दूं कि इस स्टेंजा में, इस पैराग्राफ में जो पोएट है वो कहना चाहता है कि सूरज के साथ उसकी दोस्ती यारी समझाई गई है ऑटम को, है ना, ऑटम जो मौसम है उसको रिलेट किया गया है सूरज के साथ, और उसकी दोस्ती यारी सूरज के साथ है, वो दोनों मिल के क्या प्लान बनाते हैं, ऑटम में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लिख रहा है, Season of mist and mellow fruitfulness. Mist का मतलब होता है धुंध या फिर कोहरा। तो लिख रहे हैं कि season of mist and mellow fruitfulness, ये जो सीज़न है, ये जो मौसम है ऑटम, इसमें थोड़ा थोड़ा धुंध होता है एंड मेलो फ्रूटफुलनेस, तो आपको धुंध तो दिख ही रहा है और साथ ही साथ मेलो फ्रूटफुलनेस, मेलो का मतलब होता है पका हुआ, मीठा, ऐसा कुछ, और फ्रूटफुलनेस मतलब फलों की भरमार, है ना, प्रचुर मात्रा मात्रा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। अब अगली लाइन है close bosom friend of the maturing sun. ये जो ऑटम मौसम है ये बहुत ही क्लोज बॉसम फ्रेंड है। बॉसम फ्रेंड का मतलब होता है बेस्ट फ्रेंड। तो इसका बेस्ट फ्रेंड कौन है भाई? मैच्योरिंग सन। सन यानी, और उसके साथ मैच्योरिंग वर्ड यूज किया जा रहा है कि मैच्योरिंग का मतलब ही होता है परिपक्व, यानी कि आप थोड़े मैच्योर हो चुके हैं, आप समझदार हो गए हो। तो मैच्योरिंग सन इसलिए बोला जा रहा है कि जो सन है ऑब्वियसली मैच्योर हो चुका है और वो जो है ऑटम का बेस्ट फ्रेंड है। चलिए आगे देखते हैं। Conspiring with him how to load and bless. Conspiring का मतलब तो वैसे तो होता है आ, साजिश रचना या फिर योजना बचा बनाना भी होता है। तो ये दोनों, क्योंकि ऑटम के बारे में बात हो रही है और सन के बारे में, क्योंकि सन को ऑटम का बेस्ट फ्रेंड बनाया बताया जा रहा है, तो ये दोनों मिलकर कुछ योजना बना रहे हैं। Sorry for the background noise. So ये दोनों मिलकर योजना बना रहे हैं कि कैसे लोड और ब्लेस किया जाए किसे, है ना। Fruits with fruits the vines that round the thatch eave run. Thatch eave का मतलब होता है छज्जा, और वाइन्स मतलब लटेदार पौधे जो होते हैं ना, है ना, बेल शाखाएं जो होती हैं, तो उनको कैसे पूरी तरीके से फूलों फूलों फल फूल फल से लदा दिया जाए, है ना, लोड कर दिया जाए, उनको भरपूर मात्रा में दे दिया जाए। तो इसके बारे में प्लानिंग करते हैं। कौन? सन और आपके ऑटम सीजन। तो इस सीजन में यही होता है, है ना। वाइन्स मतलब मैंने बता ही दिया, बेल लताएं, और ये जो हैं कैसे छज्जे के ऊपर दौड़ती हुई रहती हैं, आप तो ऑलरेडी आपने देखा ही होगा इसके बारे में, है ना। तो ये दोनों मिलके साजिश रचते हैं या फिर प्लानिंग करते हैं। To bend with apples the most cottage trees. और एक और काम करते हैं, सोचते हैं, ये भी और भी प्लानिंग करते हैं। ऑटम सीजन में आप मतलब देखने को मिलेगा कि जो प्ले एप्पल का ट्री होता है वो भरपूर तरीके से कैसे फलों से लद जाए, सेवों से लद जाए, इसकी भी प्लानिंग करते हैं। तो आप इस चीज़ से समझ पा रहे होगे ना कि आखिर ये बताना चाह रहा है इस स्टेंजा के तहत, मतलब इस स्टेंजा के साथ साथ आपको लेखक बताना चाहते हैं कि भाई देखो इस सीजन में क्या-क्या होता है। पहले तो हमने देखा कि भाई ये लोग आपके जो ये लताएं होती हैं वो पूरी तरीके से फलों से लद जाती हैं। फिर आपके पेड़ पौधे, अगर एप्पल की बात करें, उस समय फलों का सीज़न एप्पल के लिए बहुत लाभकारी होता है, वो भी पूरे फल फलों से लद जाते हैं, है ना। फिर है and fill all fruits with ripeness to the core. और एक चीज़ और बताई जा रही है, ये भी प्लानिंग चल रही है इन दोनों की, भाई दोस्तों के बीच प्लानिंग चल रही है कि हम ना ये जो फल हैं उनको पूरी तरीके से उनके कोर तक, कोर मतलब बिल्कुल भीतर तक, लास्ट एज तक, है ना, उसमें पूरी तरीके से मिठास भर दे, उसको पूरी तरीके से पका दे। राइपनेस मतलब पकाना होता है। तो ऑब्वियसली इससे हमें ये पता चल रहा है कि अच्छा भाई ऑटम सीजन में ये चीज़ें हमें पकी हुई मिलती हैं, है ना। To swell the gourd, gourd का मतलब था लौकी, है ना, आपने कद्दू के बारे में सुना होगा। उसको स्वेल फुला दे, यानी कि उसको भी बड़ा कर दे एक तरीके से। And plump the hazel cells, and plump, plump मतलब फिर से गुद्दा होता है ना, फ्लैश होता है फलों का अंदर का, तो उसको भी प्लम्प कर दे। हैजल सेल, हैजल एक फल है, है ना, उसके छिलकों तक, मतलब उसके आउटर कवरिंग तक, सेल मतलब हो जाएगा, आउटर कवरिंग तक पूरी तरीके से उसको फुला दे, स्वेल कर दे। तो इसकी भी प्लानिंग चल रही है किसकी, दोनों मित्रों की, आपको तो पता ही है। With a sweet kernel to set budding more, with a sweet kernel, sweet kernel मतलब कर्नल का मतलब होता है बिल्कुल आप होता है ना बिल्कुल बीच वाला भाग, है ना, मध्य भाग, तो उसके बीच को मध्य भाग तक उसकी तरीके पूरी तरीके से पका देना है, उसको मीठा कर देना है, ऐसी प्लानिंग चलती है। और एक और प्लानिंग चलती है टू सेट बडिंग मोर, और जो कलियां होती हैं ना उसको मोर, ज़्यादा से ज़्यादा उसको खिलाया जाए, इसकी भी प्लानिंग चलती है। And still more later flowers for the bees, और, और उसमें क्या करते हैं वो लोग प्लानिंग, इससे भी ज़्यादा ये करते हैं कि जो फ्लावर्स, जो फल, फूल उस पर आएंगे उसको मधुमक्खियों के लिए, है ना, बीज के लिए छोड़ दिया जाए, है ना। Until they think warm days will never cease, और वो उनको ऐसा फील करा दिया जाए कि उनको लगे कि ये जो गर्म वाली ऋतु है वो कभी ख़त्म ही नहीं होगी। सीज मतलब ख़त्म ही नहीं होगी, क्योंकि ऑब्वियसली इन्होंने पर्सनलाइजेशन, पर्सनलिफिकेशन किया है, तो हमें थोड़ा फील होगा कि आदमी जैसा हो रहा है, कि हाँ ये ऐसा लग रहा है। लेकिन ऑटम सीजन को ये बस दर्शाने का एक जरिया है, उन्होंने ऐसा किया है। For summer has over brimmed their clammy cells, मतलब ऐसा फील कराया जाए मधुमक्खियों को कि भाई वो भरपूर तरीके से अपना रस ले ले, कि गर्मी का ऋतु ख़त्म ही नहीं होगा, है ना, कभी ख़त्म ही नहीं होगा। फॉर समर हैज़ ओवर ब्रीम्ड मतलब पूरी तरीके, ओवर ब्रीम्ड का मतलब होता है पूरी तरीके से ऊपर लबालब भर जाना, ऊपर एज तक भर जाना। अगर ओवर ब्रिम बकेट होता तो पानी के ऊपर सिरे तक, बाल्टी के ऊपर सिरे तक भर जाने को ओवर ब्रिम बकेट बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे बोला जा रहा है over brimmed their clammy cells, clammy मतलब चिपचिपा होता है और सेल मतलब ये जो मधुमक्खी का छत्ता होता है, उसमें देखते हो ना आप बहुत सारे ब्लॉक जैसे होते हैं, तो उसको सेल्स बोलते हैं। तो वही कहा जा रहा है कि इस मौसम में ये भी देखने को मिलता है कि मधुमक्खियाँ अपना अच्छा खासा भोजन भी तैयार कर लेती हैं, पूरी तरीके से लबालब भर जाता है। तो ये चीज़ें हमने देख ली ऑलरेडी। अब हम सेकंड पैराग्राफ की तरफ चलते हैं और सेकंड पैराग्राफ में है कि इसमें, इस पैराग्राफ में ऑटम सीजन को यूँ कह लीजिए एक विमेन के भांति दर्शाया गया है, उसको विमेन से पर्सनिफिकेशन किया गया उसका, और साथ ही साथ यूँ भी कह लीजिए कि थोड़ा बहुत गांव का दृश्य का भी एक तरीके से टचअप दिया गया है। तो चलिए जान लेते हैं इस पैराग्राफ को भी। सेकंड पैराग्राफ को लिखा है, who has not seen thee oft amid thy store. देखिए आपको पता होगा कि पोएम में ऐसे ऐसे वर्ड होते हैं जो आपको बिल्कुल ही समझ नहीं आते। थोड़े बहुत वर्ड मैं आपको बता देता हूँ। हैथ का मतलब हैड होता है, है ना, हैड को रिप्लेस करके हैथ बोला जाता है। सीन दी, दी मतलब यू, ऑफ्ट का मतलब ऑफन जो वर्ड होता है, ऑफन मतलब अक्सर, उसको यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में ऑफ्ट बोला जा रहा है। एमिड का मतलब होता है बीच में, एमिड्स्ट जो वर्ड है उसको यहाँ पे एमिड से रेफर किया गया है। दाई मतलब होता है योर। तो जहाँ जहाँ ये वर्ड्स यूज़ हुए होंगे आपको वैसे ही रिपीट करना है जैसे मैंने बताया है। तो हैथ, अब मैं इसको पढ़ता हूँ जैसे कि who had not seen you often amid amidst your store, मतलब किसने तुम्हें तुम्हारे बहुत सारे भंडार के बीच में तुम्हें किसने नहीं देखा है, है ना, सबने देखा है। मतलब ऑटम को दर्शाया जा रहा है कि भाई उस टाइम पे पूरी तरीके से सब फलों की कटाई वटाई हो जाती है और स्टोर भरा हुआ रहता है, लबालब रहता है। तो उसी बीच में तो ऑटम आता है। तो वही बोला जा रहा है किसने तुम्हें नहीं देखा है भाई कि तुम स्टोर के बीच में बैठी हुई हो, है ना। Sometimes whoever seeks abroad may find thee sitting careless on a granary floor. देखिए यहाँ पे कुछ और लाइन से दर्शाया जा रहा है कि समटाइम्स कभी-कभी जो लोग सीक्स मतलब देखना, देखना चाहते हैं, इच्छा रखते हैं, वो लोग अब्रॉड मतलब बाहर जाते हैं, मतलब एक सीजन से दूसरे सीजन में जाने को बताया जा रहा है। यहाँ पे मैं अपने तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। Sometimes whoever seeks abroad may find, मतलब कभी-कभी जो लोग दूसरे सीजन में शिफ्ट करने की सोच रहे होते हैं, जाने के लिए सोच रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं, तो उनको तुम sitting careless on a granary floor, अनाज वाले, ग्रैनरी मतलब अनाज से रिलेटेड, अनाज वाले फ्लोर पे, फ्लोर पे मतलब गिरी हुई पाई जाती हो तुम। कहने का मतलब है आपको ही पता है ऑटम सीजन में आपने नोटिस किया होगा कि जो पत्ते हैं वो नीचे गिरे रहते हैं, या फिर यूँ कह ले कि कोई भी चीज़ों की कटाई करने के बाद उसको ग्राउंड पे ही तो रखते हैं ना। तो ऑटम सीजन कहाँ लाई कर रहा है, ऑब्वियसली वो आपको दिख रहा है हर जगह फ्लोर पे पड़ा हुआ है। ऑटम में खेतों की कटाई हो गई है, वो सब चीज़ें जो पुआल वगैरह हैं वो ज़मीन पे पड़े हुए हैं, पत्ते जो हैं गिर के वो भी फ्लोर पे पड़े हुए हैं। तो वही बोल रहा है कि अगर इंसान एक फ्लो एक सीजन से दूसरे सीजन में है ना, अब्रॉड एंड दूसरे सीजन में जाके तुम्हें ढूंढने की कोशिश करता है, तो तुम्हें देखता है कहाँ पाता है, तुम तो फ्लोर पे पड़े हुए हो, है ना, केयरलेस मतलब बेपरवाह पड़े हुए हो, बिना मतलब सोचे समझे। दाई हेयर यानी कि your hair soft lifted by the winnowing wind. अब देखो फिर से ऑटम को फिर से अलग तरीके से एक औरत के रूप में बताया जा रहा है। औरत के ही तो जुल्फ़े होती हैं, वो जुल्फ़े मतलब लहरा रहे हैं, बालों बालों को लहराया जा रहा है किसके थ्रू? विनोइंग विंड। विनोइंग का मतलब आपको पता ही है, जो आपने देखा ओसाना बोलते हैं अपने गांव के भाषा में, ओसाना यानी कि जो आप जैसे आप डंडियों से पीट के आप सेपरेट करते हो ग्रेन्स को, है ना, और फिर पुआल आपके पास आ जाता है। वो पुआल वाली जो चीज़ होती है आपने हटा दिया, अब जो अनाज आपके पास आता है उसको आप आ, सूप वगैरह में रख के ऐसे फिर फ़ैन चला के हल्की हल्की हवा के थ्रू आप उसको जो उसमें से डस्ट पार्टिकल है उसको निकालते हो ना, उसको विनोइंग कहते हैं। आपको शायद पता ही होगा। तो वही कह रहा है कि इस मौसम में ये भी देखने को मिलता है, मतलब ऑटम को, कि your hair, तुम्हारे जो बाल हैं वो धीमे से उठाए जाते हैं, सॉफ्ट मतलब प्यार से उठा उड़ाए जाते हैं बाय the winnowing wind. ये जो विनोइंग विंड होता है उसके द्वारा। तो एक तरीके से विनोइंग जो प्रोसेस है उसको भी दिखाया गया कि ये ऑटम में ही अक्सर होता है। और on a half reaped furrow sound asleep, और तुम्हें और कहाँ पाया जा सकता है भाई, हम तुम्हें ऑटम को और कहाँ देख सकते हैं, तो तुम एक हाफ रीप्ड फरो, फरो आपने पता है ना, क्यारी जो होती हैं, जैसे आप खेतों में ऐसे आ, मिट्टी को आ, क्या कहते हैं, थोड़ा थोड़ा वहाँ से हटा हटा के एक लाइन जैसे नाली जैसी बनती है, तो उसको फरो बोलते हैं। तो उसमें तुम कहीं जो कि हाफ रिप्ड, वो आ, मतलब काटने के बाद जो डंठल उसमें रह जाती है, तो वैसे वाले खेतों में तुम कहीं पाए जाओगे, यानी कि ये सीज़न ऑटम में ही ये सब देखने को मिलता है। Drowsed with fume of poppies, poppies मतलब जो फूल होते हैं ये यूज़ किए जाते हैं अफीम बनाने में, है ना। अफीम यानी कि जो नशीली पदार्थ होती है, तो उसमें थोड़ा नशा है। ड्रॉज मतलब मदहोश हो जाना, तो तुम कहीं ऐसे पाए जाती हो कि मदहोश हो चुकी हो पपीज़ के फ्यूम से, उसके फ्रेगनेंस से, फ्यूम मतलब। While thy hook spares the next swath and all its twin flowers. While thy hook, while you hook, thy मतलब ये हो गया, सॉरी वाइल your hook हो जाएगा। हुक का मतलब हंसिया जो होता है, एक तरीके से हुक बना के ऐसा ही तो होता है ना, कटाई इसी से होती है। तो while your hook spares, spares मतलब छोड़ देना, किसको छोड़ देता है, नेक्स्ट स्वैथ, ये जो तुमने क्यारी बनाई थी ना, फरो बनाई थी ना, उसको एक अगले क्यारी को छोड़ देता है जिसमें ट्विन फ्लावर्स में ऑलरेडी फूल लगे हुए हैं, तो उस वाली लाइन में ये कटाई नहीं करता है। यानी कि एक तरीके से बताया जा रहा है कि इस सीज़न में ये जो पॉपीज़ फ्लावर होते हैं इनसे तुम मदहोश हो चुकी हो और इन्हें तुम छोड़ देती हो, इसे तुम नहीं मतलब डिस्टर्ब करती हो। तो वही बोल रहा है उसको छोड़कर अगले वाले क्यारी में जाते हो। And sometimes like a gleaner thou dost keep steady thy laden head across a brook. अब देखो एक और चीज़ बोला जाए, ग्लीनर का मतलब होता है जब ये कटाई हो जाती है तो चीज़ें वहीं पे पड़ी रहती है खेतों में, आपने देखा है जो पुआल वगैरह होते हैं या फिर ऐसे कह लीजिए जो उसके हस्क हैं वो सब खेतों में पड़े रहते हैं। तो उसको क्लीन करने के लिए जो जो you word use किया जाता है उसको ग्लीनर बोलते हैं, उसको क्लीन करना उन चीज़ों को। तो बोल रहा है sometimes like a gleaner thou dost keeping, dust मतलब डू होता है, डू का दूसरा रूप है, पुराने ज़माने में डस्ट, डस्ट को do use किया जाता था। तो कभी कभी तुम ऑटम को देखा जाता है कि तुम उसको डस्ट को उड़ा रही हो, हटा रही हो, है ना। स्टीडी दाई लैडन, लैडन मतलब भरा हुआ, मतलब भारी एक तरीके से लोड के रूप में। Steady thy laden head across a brook, है ना, ऐसा लगता है कि सिर पे बहुत भारी हो चुका है ये चीज़, है ना। ब्रूक का मतलब जो होता है, अ, मतलब एक तरीके से इसका नाला ही बोल देंगे, जो कैरी है उसी के लिए बोला जा रहा है। वो पूरी तरीके से आपका सिर जो भर गया है किससे, आप जो सफाई कर रहे हो उससे। और by a cider press with patient look thou watches the last rosy hours by hours. अब देखो एक और चीज़ को बताया जा रहा है कि ऑटम सीजन में और क्या होता है। तो, अ, एक, अ, एक मशीन होती है साइडर प्रेस, उसके मदद से फलों को क्रश किया जाता है, उससे जूस निकाला जाता है। तो आप, अ, उसके बारे में बता रहा है कि कभी-कभी तुम्हें देखा जा सकता है ऑटम मौसम को कि तुम बहुत धैर्य के साथ उस साइडर प्रेस मशीन के बगल में बैठे हुए, है ना, तुम लास्ट घंटों दर घंटों उस सारे एक एक बूंद जो लास्ट तक आ निकल रही है ना उस मशीन से, उसको तुम्हें निहारते हुए देखा जा सकता है, है ना। तो इस तरीके से इसमें मानवीकरण फिर से किया गया था, अ, अपने ऑटम मौसम का। फिर आगे हम बढ़ते हैं, अ, और देखते हैं थर्ड पैराग्राफ में क्या किया जा रहा है ऑटम मौसम के साथ। तो यहाँ पे लिखा है, अ, मैं मतलब बता दूँ कि थर्ड पैराग्राफ में एक तरीके से उसकी, अ, म्यूज़िक आता है ना, स्प्रिंग सीजन का एक अपना वसंत ऋतु गीत होता है, है ना, म्यूज़िक होती है, गाने होते हैं, मतलब लोग उसको उसमें झूमते हैं, गाते हैं, तो उसके बारे में चर्चा है। लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है कि देखो भाई, तुम स्प्रोंग, स्प्रिंग सीजन के बारे में क्यों सोच रहे हो, तुम्हारा अपना भी एक, अ, म्यूज़िक है, उसके बारे में सोचो, राइट। और, और ये भी है ना कि इस मौसम ये भी बताया गया कि आखिर, आखिर इस समय कौन से कीट, अ, पतंग कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, कैसे धुन बजती है उनके थ्रू, मतलब गीत से रिलेटेड, जैसे स्प्रिंग सॉन्ग होता है वैसे समझ लो कि ऑटम सॉन्ग के बारे में भी यहाँ पर डिस्कस किया गया है कुल मिला के इस स्टेंजा में, इस पैराग्राफ में। तो चलिए देखते हैं। लिखा है where are the songs of spring. अरे यार स्प्रिंग का सॉन्ग कहाँ चला गया? आ आए वेयर are they, कहाँ पर है यार स्प्रिंग के गाने कहाँ गए, वसंत ऋतु के गाने कहाँ गए? फिर होता है थिंक not of them, उसके बारे में मत सोचो यार। दो हास्ट दाई म्यूजिक टू, तो यहाँ पे इसके मीनिंग को समझिए, जैसे लिख रहा है ना, दो मतलब यू हैस्ट मतलब हैव, दाई मतलब your, you have your own music too, मतलब तुम्हारे पास तो अपना भी म्यूजिक है ना, तो तुम उसके बारे में क्यों सोच रहे हो, ऑटम को बोला जा रहा है। While bad clouds bloom the soft dying day and touch the stubble plains with rosy hue, then in a wellful core the small gnats moan. देखिए बोला जा रहा है जब बार्ड क्लाउड्स, यानी कि जब आपने देखा होगा शाम के समय कभी-कभी, मतलब ऑटम सीजन की बात की जा रही है, उस समय पे क्या होता है, आपने देखा होगा कि जो बादल के जो गुच्छे जैसे दिखते हैं और उसके बीच में जो गैप होता है स्काई का, ग्रीन अपना ब्लू स्काई का, तो वो जो सीन है उसको हम बार्ड क्लाउड बोलते हैं। ये जो सीन है बार्ड क्लाउड होता है। अब उसको बोला जा रहा है कि while barred cloud bloom the soft dying day, यानी कि जो बिल्कुल कोमल तरीके से सॉफ्ट डाइंग और हार्ड डाइंग होता है। सॉफ्ट डाइंग मतलब आप तरीके से एक तरीके से बोल सकते हो कि ऐसा दिन जो बिल्कुल प्यार से सुनहरे धूप के साथ ढल रहा है, तो वो क्या करता है, उस बार्ड क्लाउड को ब्लूम कर देता है, एकदम खिला देता है, है ना। ऐसा फील होता है कब, ऑटम डे में। तो जो भी चीज़ें मैं डिस्कस करूँ ना, मैं यहाँ पे बताऊँ आपको इस पैराग्राफ में, तो आप समझ लेना कि ये बताया जा रहा है कि भाई ऑटम मौसम में ऐसा होता है, है ना। ये तो बस एक तरीके से कहानी बनाई गई, एक मौ-, एक पोएम में भी एक तरीके से एक पूरा, आ, व्याख्या किया गया है कि ऑटम है क्या। तो वही बोला जा रहा है कि आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलेंगी, है ना। बार क्लाउड जो कि बहुत ब्लूम कर रहा है, खिल रहा है, and touch the stubble plain with rosy hue. Stubble plain यानी कि जो प्लेन यानी कि मैदान में जो स्टबल, आपने देखा ना कि कटाई के बाद घास वगैरह जैसी चीज़ें होती हैं, या फिर यूँ कह ले पुआल वाली जो चीज़ें होती हैं ना, जिसमें से धान गेहूँ वगैरह हटाने के बाद जो चीज़ें ऐसी रखी रहती हैं, वो उसमें स्टबल बोलते हैं। तो वो जो स्टबल ज़मीन पे रखे गए हैं उनको ये सुनहरी धूप टच कर रही है विथ रोज़ी ह्यू। ह्यू मतलब कलर होता है तरीके का, मतलब, अ, ह्यू मतलब, अ, रंग होता है ना। तो रोज़ी किस कलर का दिख रहा है, उस पर जो लाइट पड़ रही है उस, अ, बार्ड क्लाउड के थ्रू से होते हुए जो सूरज की किरणें आ रही हैं वो किस कलर में आ रही हैं, बहुत ही, अ, गुलाबी कलर में एक तरीके से उस नीचे पड़े हुए स्टबल पे पड़ रही हैं। तो ये फिर से एक, अ, मौसम का एक रूप क्रिएट किया जा रहा है, कैसा होता है इस मौसम में। आगे देखिए, Then in a wailful choir the small gnats moan among the river's shallows, borne aloft or sinking as the light wind lives or dies. अब इसके एक और चीज़ बताई जा रही है ऑटम मौसम के बारे में। फिर क्या होता है, वेलफुल क्योर, कौर का मतलब होता है समूह और वेलफुल मतलब उदासीन। फिर होता है कि एक उदासीन समूह, the small gnats moan, gnats का मतलब कीड़े मकोड़े, मोन का मतलब गाना। ये जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं उनकी एक, अ, उदासीन समूह जो है वो गीत गाना शुरू कर देता है among the river shallows. Shallows का मतलब होता है छोटे छोटे पौधे जो, अ, नदी तालाबों में उगते हैं उनको बोलते हैं। तो among the river shallows borne aloft, है ना, अलॉफ्ट का मतलब उसके ऊपर, जो, जो इसके ऊपर होते हैं, और sinking as the light wind lives और डाइज, जैसे लाइट विंड होती है, बिल्कुल मध्यम विंड जो होती है धीमे धीमे चलती है, रुक जाती है, चलती है, ख़त्म हो जाती है, चलती है, ख़त्म हो जाती है। तो जैसे ही वो चलती है, ख़त्म हो जाती है, वैसे ही इन कीड़ों मकोड़ों की जो आवाज़ें हैं, है ना, नदी के किनारे, नदी में जो छोटे-छोटे, अ, अपने पौधे होते हैं उसके ऊपर बैठे कीड़े मकोड़े कुछ उदासीन भाव से गाना गाते हैं, है ना, गीत गाते हैं, जो up and down, up and down music में चलते रहता है, विंड्स लाइव्स और डाइस, है ना। And full grown lambs loud bleat from hilly bourn.
इसके बारे में एक और बताया गया भाई ऑटम में और क्या होता है, जो फुल ग्रोन लैम्प्स हैं, या लैम्प्स मतलब होता है मेमना कह लीजिए, भेड़ का बच्चा या फिर बकरी के बच्चे, या इन लोगों को लैम्प्स बोला जाता है। तो फुल ग्रोन लैम्प्स जो अच्छे खासे बड़े हो गए हैं, मैच्योर हो चुके हैं जो लैम्प्स, लाउड ब्लीट मतलब बहुत तेज़ आवाज़ में आवाज़ करते हैं, है ना, बहुत ज़ोर से आवाज़ करते हैं। फ्रॉम हिली बॉन, बॉन का मतलब सीमा, यानी कि जो पहाड़ की जो चोटियां हैं, एक बाउंड्री है, है ना, बॉर्डर्स है, वहाँ तक, वहाँ से उनकी आवाज़ आती है। और इसी मौसम में एक तरीके से देखिए यहाँ पे इन लैम्प्स के बारे में भी चर्चा की गई कि ये लोग बहुत अच्छी खासी, मतलब बहुत लाउड आवाज़ निकालती हैं, निकालते हैं। Hedge crickets sing and now with treble soft. Hedge cricket यानी कि आपको पता है अपने यहाँ भी झींगुर होते हैं, उनके बारे में बात की जा रही है। तो हेज क्रिकेट गाना गाते हैं, वो भी टर मतलब उनकी अलग से ही आवाज़ आती है, एक कीट पतंग है hedge cricket. And now with treble soft मतलब एक ट्रेबल मतलब झनकार जैसी आवाज़ निकलती है। The red breast whistles from a garden croft. और आपको अब हेज क्रिकेट का तो गाना सुनाई दे रहा है, and now with treble soft the red breast whistles from a garden croft. इसी लाइन के लिए ये यूज़ किया गया ट्रेबल सॉफ्ट। ये जो ट्रेबल झनकार जैसी जो आवाज़ होती है, एक तो हेज क्रिकेट की भी होती है और यही ऐसी ही आवाज़ होती है रेड ब्रेस्ट की। एक पक्षी है जिसका छाती जो ब्रेस्ट है वो रेड होता है और वो गार्डन क्रॉफ्ट है ना, यानी कि बगीचे के किसी पेड़ पे बैठकर विस्लिंग कर रहा है, सीटी बजा रहा है, यानी कि उसकी आवाज़ ही ऐसी है, तो वो ट्रेबल वाले आवाज़ में गीत गा रहा है। तो ये भी कहाँ कब होता है, ऑटम मौसम में भी होता है। And gathering swallows twitter in the sky. और ये जब आवाज़ निकालता है तो एक और चीज़ बताई जा रही है ऑटम के बारे में कि गैदरिंग माने इकट्ठा होना, स्वेलोज एक चिड़िया है, ये भी एक प्रजाति है, तो वो वाली चिड़ियों को ये इकट्ठा करता है कहाँ, आसमान में अपनी चहक से, ट्विटर मतलब चहचहाने से आसमान में बादलों के साथ वहाँ पे ये स्वेलो चिड़िया भी इकट्ठा हो जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं कब, ऑटम में ही। तो इस तरीके से ऑटम को पूरी तरीके से ग्लोरीफाई करने की कोशिश की है हमारे John Keats लेखक ने, और इसीलिए इस चैप्टर का नाम भी है, इस पोएम का नाम भी है ode to autumn. Means autumn पे ग्लोरीफाई तरीके से, मतलब उस पर अपना होता है ना कि उसको बढ़ा चढ़ा के बताया है और अच्छा भी लगा। आई होप आपको भी समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेरी रखती है मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछे, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। पूरी पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना के डाल रखी है इस चैनल पे, आप सारे प्लेलिस्ट को गो थ्रू कीजिए और प्लेलिस्ट को भी शेयर करने में आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe, thank you, thank you so much.